Hello guys, welcome to the Alias. मेरा नाम रोहित है और आज के वीडियो में जैसे कि आप देख ही सकते हो क्या पढ़ रहे हैं हमने, LENS FORMULA. LENS FORMULA हम पढ़ रहे हैं और LENS FORMULA तो एक सिंपल सा एक फॉर्मूला है, वो बात तो ठीक है, लेकिन उसको सॉल्व करने के लिए आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए। क्या पता होनी चाहिए? SIGNCONVENTION। SIGNCONVENTION क्या होता है भाई? भाई जो हमारे लेंस फॉर्मूले में जो जो चीज़ें हैं, तो पहले मैं लिख ही देता हूँ LENS FORMULA, आपको कंफ्यूज क्यों करना। LENS FORMULA ये होता है one upon V minus one upon U is equal to one upon F. ये सारी चीज़ें तो वही है सेम, हमने मिरर फॉर्मूला में ये सारी चीज़ें पढ़ी है। वी क्या होता है? इमेज डिस्टेंस। मैं आ रहा हूँ इस पे signconvention पे, पहले ये बता दूँ फॉर्मूले में क्या क्या है। वी क्या होता है? इमेज डिस्टेंस। यू क्या होता है? ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। और एफ क्या होता है? फोकल लेंथ। ठीक है, अब signconvention से मेरा मतलब ये, इस पे मैं एक स्पेसिफिक वीडियो बना चुका हूँ जब मैं आपको मिरर्स पढ़ा रहा था, कॉनकेव मिरर, कॉन्वेक्स मिरर, तो वहां पर जब मैंने मिरर फॉर्मूला आपको एक्सप्लेन किया था, मिरर फॉर्मूला में बस इतना फर्क है, ये प्लस का साइन होता है, one upon F is equal to one upon V plus one upon U होता है। कौन सा? ये मिरर फॉर्मूला हो जाएगा, लेकिन अभी हम पढ़ रहे हैं LENS FORMULA, तो ये माइनस है। ठीक है, तो जब हम मिरर फॉर्मूला पढ़ रहे थे तो वहां पर मैंने आपको signconvention सिखाया था। signconvention मतलब हम कौन कौन से साइन लेंगे, मतलब अगर आ, आपका यू यानी कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कहाँ पर हो तो क्या प्लस लेते हैं क्या माइनस लेते हैं, इमेज डिस्टेंस कहाँ हो, तो बेसिकली मैंने आपको वो एक्सिस वाले कॉन्सेप्ट से समझाया था। ऐसे एक्सिस, ये एक्सिस है ना, तो बीच में ऐसे मिरर होता था आपका, ये मान लो कॉनकेव कॉन्वेक्स मिरर, कॉनकेव मिरर है, तो जो साइड, जो जैसे हमारे एक्सिस में ये वाली साइड सारी नेगेटिव होती है, ये वाली साइड सारी पॉजिटिव होती है, ऊपर वाली साइड सारी पॉजिटिव होती है, नीचे वाली साइड सारी नेगेटिव होती है। ये होता है ना हमारे जो नॉर्मल हम एक्सिस खेलते हैं, Y, Y dash, X dash, X, तो ये सारी पॉजिटिव होती है, ये वाली साइड नेगेटिव होती है, नीचे वाली साइड सारी नेगेटिव होती है, ऊपर वाली साइड सारी पॉजिटिव होती है। वाई एक्सिस पे, एक्स एक्सिस पे लेफ्ट वाली साइड सारी नेगेटिव होती है, एक्स एक्सिस पे राइट वाली साइड सारी पॉजिटिव होती है, होती है। वाई एक्सिस पे नीचे वाली साइड सारी नेगेटिव होती है, ऊपर वाली साइड सारी पॉजिटिव होती है। ये होता है ना हमारा नॉर्मल। तो वैसे ही हमने ये एक्सिस को हमने यहाँ पर ऐसे ये मिरर मान लिया था और हमने फिर सारी चीज़ें देख ली थी, और हम तो वो देख लेना जाके आप मिरर फॉर्मूले के केस में signconvention की वीडियो, ये देखना आपने जरूरी है। क्यों जरूरी है? क्योंकि जो हम signconvention हमने मिरर के केस में, दोनों स्फेरिकल मिरर, कॉनकेव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर के केस में जो हमने signconvention use की थी, उसमें कोई चेंज नहीं है, वही सेम signconvention आपकी लेंस के केस में भी लगेगी। ठीक है, तो यानी जो प्लस माइनस के साइन है वो मतलब जो भी चीज़ें हैं जैसे वी है, यू है, इनमें क्या प्लस का साइन लेना है क्या माइनस का साइन लेना है, उसको समझने के लिए signconvention आप जाके देख लो। ठीक है, वो वीडियो देख लो, छोटी वीडियो आई थिंक दस ग्यारह मिनट की होगी मैक्सिमम। ठीक है, तो मैं इस वीडियो में मान के चल रहा हूँ कि आपको signconvention लगाना आता है। अच्छा जी, अब आते हैं हम आज के टॉपिक पे जिसका नाम है LENS FORMULA। तो ये रहा आपके सामने LENS FORMULA, one upon V minus one upon U is equal to one upon F.
तो इसमें मैं और क्या समझाऊं आपको, सीधे एक फॉर्मूला ही है, डेरिवेशन तो आई थिंक आपके कोर्स में है नहीं, और अगर आपको फिर भी डेरिवेशन पढ़नी हो, किसी बच्चे को चुल हो, बहुत चुल होती है कईयों को, तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख देना, उस पर भी एक वीडियो बना देंगे, क्या बड़ी बात है, ठीक है। तो अभी हम सीधे इस पे न्यूमेरिकल पे आते हैं, इसके ये जो LENS FORMULA है इसका न्यूमेरिकल पे है, ठीक है। करें न्यूमेरिकल, चलो जी देखते हैं एक न्यूमेरिकल क्या होता है, उसी, उसी के थ्रू समझना है इसको, ठीक है, कैसे अप्लाई करते हैं। चलिए गाइस इस न्यूमेरिकल को देखते हैं और इसके थ्रू हम लेंस फॉर्मूले को अप्लाई करना भी सीखेंगे और हम समझ भी जाएंगे कि है क्या सीन। तो क्वेश्चन कहता है an object is placed 25 centimetre in front of a concave lens. पहले तो ये देख लो बात किसकी हो रही है, कॉन्केव लेंस की बात हो रही है। कॉन्केव लेंस कैसा होता है, ऐसा होता है ना, ये ऐसे ही तो होता है कॉन्केव लेंस, है ना। ये एफ वन होता है, ये एफ टू होता है, ये टू एफ वन होता है, radius of curvature 1, radius of curvature 2, ये सब चीज़ें होती है। तो कह रहा है कि एक ऑब्जेक्ट है जो 25 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे पड़ा है कॉन्केव लेंस पे, तो जहां ऑब्जेक्ट और लेंस के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसी को हम ऑब्जेक्ट डिस्टेंस बोलते हैं। तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस की वैल्यू क्या है, 25। तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस यानी यू की वैल्यू है 25 सेंटीमीटर। अब यू का साइन हम प्लस लेंगे कि माइनस, वहां पर signconvention का काम आएगा। तो मेरे को एक बात बताओ, ऑब्जेक्ट का क्या कह रहा है, object is placed 25 centimetre in front of a concave lens. तो ये कॉन्केव लेंस है, तो यहाँ कहीं ऑब्जेक्ट पड़ा होगा आपका ना 25 सेंटीमीटर पे, मान लो कहीं भी पड़ा है, मान लो यहाँ पड़ा हुआ है, ठीक है, 25 सेंटीमीटर में यहाँ ये ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है। तो मैंने आपको क्या बताया था, जल्दी से बताओ, मैंने आपको क्या बताया था, ये एक्स एक्सिस वाले एग्जांपल से signconvention भी बताया था, मिरर फॉर्मूला जब एक्सप्लेन कर रहा था कि यहाँ वाली सारी चीज़ें, ये लेफ्ट हैंड साइड वाली सारी चीज़ें क्या होती है, नेगेटिव। तो यहाँ पर पड़ा है, लेफ्ट में पड़ा है ना लेंस, ये लेंस के लेफ्ट में पड़ा है ये ऑब्जेक्ट इन फ्रंट ऑफ अ ये, तो यानी कि क्या होगा इसका, नेगेटिव होगा। ये जो हम ऑब्जेक्ट डिस्टेंस 25 सेंटीमीटर है ये हम नेगेटिव लेंगे। तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस यानी यू हमारा क्या होगा, नेगेटिव। भाई लेफ्ट में ना signconvention सीख लो जाके, मैं मान के चल रहा हूँ ये, तो यू की वैल्यू होगी नेगेटिव। आगे पढ़ो, in front of a concave lens और focal length 25 centimetre, focal length भी 25 सेंटीमीटर है, मतलब ये फोकस पे ही पड़ा है। फोकल लेंथ क्या होती है, फोकल लेंथ मतलब ये फोकस से लेंस तक का जो डिस्टेंस होता है उसी को फोकल लेंथ बोलते हैं। तो फोकल लेंथ है 25 सेंटीमीटर, तो फोकल लेंथ यानी एफ बी आपकी क्या होगी, नेगेटिव होगी। लेफ्ट में ही है ना, यहाँ पर, यहीं पर ही है फोकल लेंथ, ये लेफ्ट में, तो ये भी आपकी क्या होगी, माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। तो हमें यू भी पता चल गया, एफ भी पता चल गया। आपसे क्या पूछ रहा है, find the location and nature of image, मतलब इमेज की लोकेशन पूछ रहा है, तो इमेज डिस्टेंस पता होना चाहिए। तो इमेज डिस्टेंस यानी कि हमसे वी पूछ रहा है बेसिकली। लोकेशन का मतलब इमेज की लोकेशन मतलब इमेज डिस्टेंस, भाई डिस्टेंस कहाँ होगा इमेज का लेंस से, उसी से हमें लोकेशन पता चल जाएगी। तो हमें वी पूछ रहा है, और नेचर तो हम बता ही देंगे अभी, कैसे बताएंगे वो आप वैसे बता पाओगे कि अगर आपने मेरा पढ़ा है कॉन्केव लेंस और कॉन्वेक्स लेंस की सारे इमेज फॉर्मेशन वाली वीडियो देख लेना, तो आपको समझ आ जाएगा, आप नेचर इजीली बता पाओगे। वैसे तो कॉन्केव लेंस में आप बता ही सकते हो कि इमेज वर्चुअल और इरेक्ट बनती है, तो नेचर तो आप ऐसे ही बता दोगे वर्चुअल एंड इरेक्ट, ये तो आपको याद ही होना चाहिए कि कॉन्केव लेंस में जो इमेज बनती है वो वर्चुअल एंड इरेक्ट बनती है, ठीक है। तो ये नेचर वाला पार्ट तो हम डायरेक्टली भी बता सकते हैं कि भाई ये बनेगी वर्चुअल एंड इरेक्ट, ठीक है जी। तो हमारा LENS FORMULA क्या होता था, one upon V minus one upon U is equal to one upon F, ये हमारा LENS FORMULA है। तो इस फॉर्मूले में हम ये सारी चीज़ें डाल के वी की वैल्यू तो निकाल लेंगे। तो बस डालते हैं, ऑरेंज कलर से कर रहा हूँ मैं, हमें वी निकालना है तो हमारा फॉर्मूला ऐसा हो जाएगा वन अपॉन वी, वी निकालना है ना, तो यू को उधर भेज दूंगा तो क्या बनेगा one upon F plus one upon U. V की वैल्यू निकालनी है तो इसको एलसीएम ले लेते हैं, हम सॉल्व कर लेते हैं सीधे। एलसीएम लिया तो ये हो गया यू एफ और U plus F is equal to one upon V. इसका रेसिप्रोकल करेंगे तो मैं सीधे कैलकुलेशन कर रहा हूँ, मैं अभी कुछ कंफ्यूजन नहीं है, नॉर्मल मैथ्स लगा रहा हूँ। ये क्या, इसका एलसीएम लिया, एफ यू आ गया, यू प्लस एफ हो गया, one upon V is equal to U plus F upon U F. फिर इसका फर्क आगे का ऐसे सॉल्व कर रहा हूँ, इसका रेसिप्रोकल ले लिया क्योंकि हमें तो वी चाहिए ना, तो रेसिप्रोकल लेंगे तो वी इज इक्वल टू, इसका भी रेसिप्रोकल ले लेंगे, U F upon U plus F. तो हमें वी की वैल्यू मिल गई U F upon U plus F. तो यू भी पता है, एफ भी पता है, बस वैल्यू तो पुट करनी है हमें इसमें, तो कट पुट कर दो जल्दी से वैल्यू, ठीक है। तो इसमें v की वैल्यू फाइंड करने के लिए हमें ये v की वैल्यू जो फाइंड करनी है उसके लिए U F upon U plus F है, तो बस इसकी वैल्यू मैं यहाँ पुट कर रहा हूँ, कंफ्यूज मत होना, येलो कलर से। तो v is equal to U क्या है minus twenty five into F, F क्या है माइनस ट्वेंटी फाइव अपॉन में u plus F, u क्या है minus twenty five plus minus minus तो माइनस ट्वेंटी फाइव। तो minus twenty five into minus twenty five, मैंने आपको बोला था कई बार जो मुझसे पढ़ रहे हैं कि फास्ट कैलकुलेशन के लिए आपको वन से थर्टी तक के सबके स्क्वायर पता होने चाहिए। तो ये ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर मुझे पता है सिक्स ट्वेंटी फाइव होता है, तो माइनस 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 मल्टीप्लाई में साइन प्लस का हो जाएगा, तो ऊपर हो जाएगा सिक्स ट्वेंटी फाइव और नीचे minus twenty five minus twenty five करेंगे प्लस, लेकिन साइन माइनस का लगेगा तो माइनस फिफ्टी। तो six twenty five upon minus fifty, इसको जब आप काटोगे पीटोगे तो आपका आंसर आ जाएगा माइनस में, इस माइनस की वजह से ट्वेल्व पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो v की वैल्यू आ गई आपकी माइनस ट्वेल्व पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो बस इमेज डिस्टेंस हमें मिल गया, v की वैल्यू आ गई हमारी माइनस ट्वेल्व पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। और पूछा था नेक्स्ट नेचर क्या होगा, तो हमें पता है कॉन्केव लेंस में इमेज का नेचर क्या होता है, इमेज का नेचर होता है वर्चुअल एंड इरेक्ट। कर दिया हमने क्वेश्चन सॉल्व लेंस फॉर्मूले से, है ना। तो अगर आपको ये कंफ्यूजन हो रही है माइनस का साइन कैसे लिया, ये सब कैसे लिया, तो प्लीज जाके आप signconvention वाली मेरी वीडियो देख लेना, मिरर फॉर्मूले के टाइम पे मैं पढ़ाई थी, सेम ही होगा बिल्कुल, लेंस फॉर्मूले में भी और मिरर फॉर्मूले में भी signconvention सेम रहती है, ठीक है। ठीक है, तो बस इतना ही था लेंस फॉर्मूले में आपका। अब नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे मैग्निफिकेशन बाय लेंसेज। मैं इस वीडियो में भी करा सकता था, पर मैं चाह रहा था अलग ही अलग रखो ताकि टॉपिक बाय टॉपिक आपको पढ़ने में ईजी हो जाए, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे मैग्निफिकेशन। नेक्स्ट जो वीडियो आएगी उसमें हम क्या पढ़ेंगे, मैग्निफिकेशन बाय लेंसेज।
ये पढ़ेंगे हम magnification by lenses next topic में। आज हमने क्या पढ़ा, कंक्लूड करने, कुछ भी नहीं पढ़ा, एक फॉर्मूला पढ़ा और न्यूमेरिकल देखा, बस दस मिनट की छोटी सी वीडियो है। क्या था formula? One upon V minus one upon U is equal to one upon F. और ये वी और यू में कौन सा साइन लेना है, इसके लिए आपको पता होना चाहिए signconvention, जिसका थोड़ा सा प्रीव्यू तो मैंने यहाँ भी दिया था, नहीं तो आप वीडियो देख लो। ठीक है, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में मैग्निफिकेशन पढ़ने के लिए। और सेम वैसी प्रोसेस है, अगर आपने मिरर फॉर्मूला वगैरह मतलब मिरर वाली चीज़ें सारी समझ ली तो लेंस वाली चीज़ें समझने में ईजी होता है। ठीक है, चलो फिर नेक्स्ट वीडियो में इस पर टारगेट करेंगे। और कुछ भी क्वेश्चन पूछना हो, कोई डाउट पूछना हो तो बिंदास पूछा करो कमेंट सेक्शन में। मैं बहुत बार बोल चुका हूँ, मुझे डाउट पूछने वाले बच्चे बड़े पसंद हैं। ठीक है, चलो फिर मिलते हैं, बाय, टेक केयर। सोऊंगा यार, टेक केयर।